हम लोग चाहते हैं कि सप्लीमेंट्री रिजल्ट्स और ज़्यादा संख्या में आए। जब वो लोग स्वीकार कर लिए थे, उसके बावजूद मात्र 1700 सीटों पर रिजल्ट देना तो हमें समझ में नहीं आ रहा है।
बिहार में सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी करने को लेकर अभ्यर्थियों में आक्रोश है और इसको लेकर अभ्यर्थियों ने ऐलान कर दिया है कि आने वाले दिनों में हम बड़ा पटना के सड़कों पर आंदोलन करेंगे। ऐसे में अभ्यर्थियों का यह सीधा सीधा BPSC आयोग पर और साथ ही शिक्षा विभाग पर आरोप है कि जिस तरीके से सप्लीमेंट्री रिजल्ट दिया गया उसमें आंकड़ों की बाजीगरी हुई है और कहीं ना कहीं तेईस हजार और कहीं ना कहीं देखा जाए तो रिजल्ट देने की बातें अभ्यर्थियों के द्वारा कहा जा रहा है। हमारे साथ बात करने के लिए पालीगंज विधायक संदीप सौरभ है, जुड़ेंगे, बात करेंगे। संदीप जी, लगातार सप्लीमेंट्री रिजल्ट की मांग हो रही है, ऐसे में अब अभ्यर्थियों में आक्रोश देखने को मिल रहा है, लगातार आक्रोश देखने को मिल रहा है, आंदोलन करने की बात कर रहे हैं, कैसे देखें?
नहीं, हम लोग चाहते हैं कि सप्लीमेंट्री रिजल्ट्स और ज़्यादा संख्या में आए और बल्कि अभ्यर्थी जो जिस मुद्दे को लेकर के आंदोलन कर रहे हैं तो तो विधानसभा में मेरा ही सवाल है। विधानसभा में हमने सत्र के दौरान ही कहा था कि बहाली जब आपकी हो रही है तो इसमें अलग अलग कारणों से जो सीटें खाली रह जा रही हैं, वो चाहे डीवी के दौरान कई लोग अयोग्य पाए गए, वो चाहे आपने मल्टीपल रिजल्ट दे दिए, एक व्यक्ति का तीन तीन सीट पे रिजल्ट दिया, ज्वाइन तो एक ही सीट पे करना है, तो इसके चलते जो सीटें खाली रह रही तो उस पर आपको सप्लीमेंट्री रिजल्ट देना चाहिए, ये हमने मांग की थी। और उसका लिखित में जवाब जो शिक्षा विभाग ने दिया उसमें था कि हम देंगे रिजल्ट। तो जब वो लोग स्वीकार कर लिए थे, उसके बावजूद मात्र 1700 सीटों पर रिजल्ट देना, ये तो हमें समझ में नहीं आ रहा है। इतने लोग अयोग्य हुए, इतने लोगों का मल्टीपल रिजल्ट था, तो कई तरीके से रिजल्ट, माने कोई भी आयोग हो, विभाग हो, अगर उनको सीटें भरनी है तो सीट भरने का कुछ नियम होता है।
हम्म।
आपने मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स तय कर दिया, उसके ऊपर के जो लोग हैं उनको सबको योग्य बनाना चाहिए। अब ये कैसे हो रहा है ये तो लोग देखें तो, तो वही लोग बताएंगे ज़्यादा अच्छे से।
लगातार अभ्यर्थियों के द्वारा कहा जा रहा है कि तेईस हजार से ऊपर पद खाली है, ऐसे में सरकार कुछ भी नहीं बोल रही है, विभाग कुछ भी नहीं बोल रहा है।
अब देखिए, अब तो मान लिया जितना रिजल्ट आया है वो आया है, और फिर से एक लाख बाईस हज़ार शिक्षकों की बहाली हो रही है, उसका भी रिजल्ट आने वाला है जल्दी ही, तो उसको भी लोग देख रहे हैं।
जी।
तो हमको लग रहा है कि इसमें BPSC को थोड़ा इस बात को समझना चाहिए कि जो टीआरई वन के स्टूडेंट्स हैं उनके साथ भी इंसाफ हो, और कई लोग हैं जो सप्लीमेंट्री रिजल्ट के इंतज़ार में है, उनका टीआरई टू में भी हो सकता है, तो थोड़ा इंतज़ार करने पर और चीज़ें क्लियर हो जाएंगी।
जी। हम्म। क्या सप्लीमेंट्री रिजल्ट आना चाहिए?
आना ही चाहिए ना, तभी तो हम विधानसभा में मांग किए थे। हमारे ही सवाल का जवाब तो सब जगह चल रहा है, वही लोग कह रहे हैं कि भाई सप्लीमेंट्री रिजल्ट इसी के आधार पर आना चाहिए, क्योंकि विभाग ने स्वीकार किया था कि हम देंगे, तो देना चाहिए।
भाषा विषय को लेकर अपडेट आ रहा है सामने निकल के संदीप सौरभ जी, ऐसे में कहा जा रहा है कि जो हरता है भाषा विषय का उसको शून्य कर दिया गया है।
अब देखिए ये क्यों किया गया है, क्या किया गया है, इसका तो BPSC आयोग जाने। इसमें हम हर चीज़ में हम लोग क्या कहेंगे। अगर कम परीक्षा लेने का कोई तरीका बदला गया है, परीक्षा कोई पैटर्न बदलता है, तो उस बदलने का अधिकार आयोग को है। जब तक वो छात्रों के खिलाफ नहीं जाता है, जब तक वो शिक्षा के खिलाफ नहीं जाता है, तब तक हम लोग क्यों उसको उस पर टीका टिप्पणी करें।
देखिए, तो छात्रों के खिलाफ अगर जाता है या फिर छात्रों के खिलाफ नहीं जाएगा तो हम कैसे टिप, टीका टिप्पणी करें, ऐसी बात करते संदीप सौरभ। तो वहीं माले विधायक संदीप सौरभ ने यह मांग किया है कि सप्लीमेंट्री रिजल्ट को देखते हुए जो भी सीट खाली है उस पर ज़्यादा से ज़्यादा कहीं ना कहीं रिजल्ट दिया जाए। ऐसे में सप्लीमेंट्री रिजल्ट की लगातार मांगें कर रहे हैं। संदीप सौरभ का यह साफ कहना है कि विधानसभा में हमने मांगें भी उठाई है और आगे आने वाले दिनों में हम मांग उठाते रहेंगे। तो वहीं सरकार को, विभाग को देखना चाहिए और उसको लेकर सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी करना चाहिए। तो वहीं क्या कुछ करते संदीप सौरभ आपने सुना है। और भी तमाम खबरों के लिए NBC 24 के साथ बने रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।